हेलो दोस्तों मैं आपका दोस्त गुर्मी सिंग इस महामारी के दोर में जो महामारी अपने सारी दुनिया को क्रोना वारिस लपेट में ले रहा है उसके चलते हुए मैं कोई वीडियो नहीं बना वारा हूँ मन बदुखी है चार तरफ हाहा कार मचा हुआ है लेकिन काफी दिनों से मैं आपके सामने नहीं आ सका तो आज मैं अपने मन की बात आपके लिए कुछ देखे आया हूँ क्योंकि आप दोस्तों से ऐसा रिस्ता है कि बिना बात की हुए मन नहीं लगता और बहुत से मेरे प्यारे दोस्त जिनोंने काफी मेसेज बेजियें कि इमसाब आप चैनल पे नहीं आ रहे तो दोस्तों आने का कोई मकसद नहीं है कि खाना पीना नहाना दोना सब अलग सिस्टम हो चुका है हर इनसान का चाहे अमीर हो चाहे गरीब हो तो अब मैं यहां किसी को क्या नुक्से बताऊं और क्या करूं प्यारे दोस्तों मेरे साथ जितने भी दोस्त जुड़े हुए हैं उन से मैं एक बस अपनी तह दिल से अपील यही करता हूँ कि सारे दुनिया में जहां जहां आपकी सरकारें दिन रात कोशिश कर रही हैं कि आप लाग डाउन का यानि कि कर्फू का पूरा पूरा संजी होग दें गरों से बाहर ना आएं गर्मे रहें सैनिटाइजर से अपने हाथ साफ करें बार बार साबून से दोएं अगर आप कहीं बाहर जा रहे हो किसी जुरूरी काम से आपको जाना पड़ गया या आपके गर्मे कोई आया है तो उसका भी द्यान रखें और जो अजनबी है उससे ना मिलें किसी से भी की दूरी से रहें अपने गर में साफ सुफाई रखें और अपने आपको व्यस्त रखें खाली दिमाग शेतान का अगर आप खाली रहते हो ऐसे ही बैड पर लेटे लेटे टीवी दे रहे हो और वीडियो चला रहे हो तो आपको श्रीरिक मास पेशिया ठंडी पड़ जाए इसलिए गर में रहें अपने बाल बच्चों के साथ मिलकर गर की सुफाई कर सकते हैं कोई काम कर सकते हैं या कोई ऐसा काम कर सकते हैं जिसके लिए आज तक आपको समय नहीं लगा या कोई ऐसी दूआई की खोज है कि आपको समय नहीं लगा आप उस पर उस गरत को पढ़ स सकते हैं उस अदवाई को समझ सकते हैं उसको यह कोई मेरी वीडियो या किसी हो रहकीम की वीडियो आपने एक दो बार देखी है और आपको मन में बहुत तमन्ना है कि वो नुक्सा अच्छा था और उसके लिए आप अब उस वीडियो को बार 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 देख सकते हैं अंदर जिस से आपको और महले वालों को कोई शोर शराब आजा कि कुसी कारव की परेशानी ना हो जो लोगों के गर छोटे हैं अपने गर में रहें गेट से बाहर जो आदमी आता है तो उसको वहीं रुकने के लिए बोलें और दूर खड़े ओकर अगर जरूरी बहुत जरू समझते हैं इसमें किसी का आदर नहीं है इसमें चोटा-बड़ा-उंचा-निचछा जाती चोटी का हो चाया बड़ी का हो ये करोना वार्ष किसी को नहीं शोड़ रहा और इसी परकार ओ आपना रहें वात्मा भी कहीं भी छोटा बड़ा उंचा निच्चा जाती ब्रादरी किसी के दोर से नहीं देखता वो भी सब पर अपना रहम बरसाता है देकी करो और नेकी वो करो जिसमें देखो कुरान शरीफ हो या गुरु गरंट साब हो या कोई भी दार्मिक गरंट है जो हमारे जो हमने मजब बनाए हुए है उनके अदार पर तो किसी भी मजब में किसी भी गरंट में ये नहीं कहा गया कि इनसान की कोई जाती है लेकिन दुनियादारी में जाती तोर पे बहुत जादी बाते होती हैं तो इनसे परे हटकर आप दूसरों की मजद करें अपने गरंबे बैठते हुए ही आप यह कोशिश करें कि आपके साथ वाला कोई दोस्त कोई बिमार जहां बुखा दो नहीं जहां तक उसकी मजद हो सके करें तो गलियों में निकल कर रास्तों में निकल कर बिना कनूनी इजादत से अपने लंगर लगा कर ना बैठें यह भी बहुत बड़ी बारी कमी है कुछ लोग ऐसा अताय समा सेवा के लिए खुद ही निकल जाते हैं तो किसी परकार की आपने किसी की भी मदद करनी है तो उसके लिए आपके आस पास जो भी सरकारी मुलाजम या पुलिस गूम रही है उनसे अपने रिक्वेश्ट दें अगर वो आपको अनुमती देते हैं क्योंकि जो हमारे लिए दिन राद बार खड़े हुए हैं दिन राद हमारे लिए करोणा वारस के बीज में गूमते हुए हमार को अपनी वर्दी के या अपने अपसर पुने के कारण आपको को जलील करना चाहते हैं या आपको वो कोई खुंदक नकालना चाहते हैं या आपको माना पीटना चाहते हैं केवल उसो केवल वो यही चाहते हैं कि आप अपने घर में रहें करोणा वारसे हम लड़ रहे हैं और आपके साथ आपकी हर मसीबत को पूरा करने के लिए, अपकी हर जरूरत को पूरा करने के लिए वो खड़े हैं। ये बात मैं अपने इंडियन लोगों के लिए बता रहा हूं। देखो हमारे मुख मंतरी अधनियम मोदी साव ने इतना बड़ा टेंशन ने रखी है कि जिस किसी के बसका रोग नहीं होता है। बड़े बड़े तरकी कार जो देश हैं। उन्होंने भी इतनी गलतियां करके और अपने इतनी बड़ी बिमारी और इतने बड़े तैदात में लोगों से परिशनी से जूज रहे हैं। अब हम किसी पर तोमत क्यों लगाएं कि उसने क्या गलती किया। लेकिन उनकी गलती से सीख कर हमारे मुखे मंतरी आदरनिय मोदी साब ने इतना बड़ा ऐलान किया है। कुछ लोग ये हैं बोल रहे हैं कि उन्होंने त्यारी नहीं की लाक डाउन लगाने के लिए करफू लगाने के लिए त्यारी नहीं की तो लोगों का कुछ का ये कहना है कि पांच चार दिन अगर दे देते तो लोग चले जाते ये हैं। बिल्कुल गल्ट बात है, इसके लिए मैं अपने अजर्निय मौदी साब को देह दिल से दन्यवाद देता हूँ, कारण ये है कि अगर मौदी साब दो दिन पहले भी ये बता देते कि आप कहीं जाना चाहते हो तो चले जाओ, तो देखो, केवल सो केवल ये 21 दिन तो उन लोगों को समझाने के संभालने पे ही सारा प्रशाशन लग जाता, तो सारी अपने हिंदूस्तान में जो अब तक बहुत कम केस आ रहे हैं, तो यह रातो रात हजारों लाकों की तदावत में बन जाते हैं। तो इसलिए सरकार की सहारन या बहत तहद दिल से धन्यावाद करते हुए, मैं अपने देश वासियों से अपील करता हूँ, कि वो सरकार का साथ दे, अगर किसी की मदद करना चाहते हैं, तो सरकारी अपसरों से बात करें, अगर वो मनासिब समझें, तो आपको साथ ले सकते हैं, लेकिन जिन लोगों उन्हों अपने गर में रहने के लिए कहा गया, केवल वो बाहर गली में भी कुरसियां लगा कर ना बैठें, बहुत से दोस्त हैं, जो गर्यों में, गर में तो रह रहे हैं, लेकिन अपनी गल्यों में कुरसियां लगा कर आसपरोस में बाते कर रह हैं देखो इतना बड़ा काम नहीं है गरमे रहना अभी नेट चल रहा है टीवी चल रहा है पानी आ रहा है बिजली आ रही है तो अगर हम उनका साथ देंगे तो यह मसीबत से लड़ा जाएगा तो आप मेरे कहने पर अगर किसी को भी यह कोई बाहर से आया हुआ है किसी नमबर दी हुए है उनको नोट करके रखें आपके फोन में आपके मीडिया पे टीवी पे रेडियो पे सब जहां पे सरकारें अपने अपने शेतर में हेल्प लाइन की जो नमबर दे रहे हैं उनको अपने घर में लिखकर रखें अगर आपको को शंका होती है तो उनको फो अगर आपको किद्क्कत होती हुटा फटा फटान चाहिए तो वह उस लियह त्यार टीपते हैं आपके कई पहूंचेंगे आपको स्यायता देंगे अगर किसी को इसुलीन वार्ड में लेकर जाना पड़ेगा तो वो लेकर जाएंगे उससे उसकी भी हेल्थ होगी और आपकी भी अगर किसी को थोड़ा सा भी को प्रोब्लम होती है उसको शुपाएं नहीं फटा फटा अधकारियों को बलाएं बताएं अगर आपके पास नहीं है तो आपके बाहर जो गूम रही पूलस है उनको इशारा करके बलाएं और उनको बताएं ये प्रोब्लम है अगर आप इसको शुपाते हैं दुनिया में कोई इलाज नहीं है तो बहुसे हकीम और जो तंतर मंतर वाले हैं उनसे बचें कोई दवाई नहीं है जब तक सरकार आपको नहीं बोलती तब तब का आप अपनी मरजी से या फेसबुक टीवी या मोशोशल मीडिया से किसी भी चीज का कोई ऐसा न कहें भी इस चीज खाने से आपका करोना ठीक हो सकता है उसके कारण आप उस मालक के घर में गुनागार बनेंगे कारण ये है अगर आपने किसी को बोल दिया कि ये चीज कोई खा लेगा तो उसका करोना वार्स ठीक हो जाएगा चार दिन खाले पांस दिन खाले तो ओ आदमी को अगर थोड़ी सी भी शंका होती है तो वो आपका तोटका अपनाने लग जाएगा तो वो सरकार के पास नहीं जाएगा और इतनी देर में वो हजारों लोगों को वो बिमारी दे देगा तो अगर आपने यह काम किया आपने पुन्ने का काम नहीं किया जो लोग उन लोगों को करते हैं उन्हों ने उस मालक के घर में अपना स या वर्जिस से आपका करोना ठीक होगा, तो ना ही आप कोई मैडिसन खुद से खाएं, ना किसी अच्छे डाक्टर के सला के बिना कोई खाएं, अगर आपको कोई फिलू हो गया है, या आपको कोई ऐसी अमर्जनसी हो गया है, तो वो प्रमिशन लेकर डोक्टर की सला से खाएं, जो हकीम लोग हैं, उनके लिए मैं एक द्वाई बिताता हूँ, वो अपने कर्मे बना कर रखें, और अगर आपको गले में खारच होती है, नजला गिर रहा है, फिलू है, उसके लिए आप उसको दो तीन बार खाएंगे, तो उससे ठीक हो जाएगा, कारण ये है, कि आप इसी दोई को करोना पे नहीं लगाएंगे, तो यह दोई पावरफुल होगी आपके लिए, लेकिन मैं यह करोना वारस के लिए किसी को फोर्स नहीं करता कि वो करोना वारस की खाएंगे तो उससे ठीक हो जाएगा, बहुत से दोस्तों मुझे मैसेज करें हैं, देख आदमी को दुनिया की सेह से नहीं खेलना चाहिए, अगर कभी कोई नुकसे ऐसे होते हैं, किसी एक इनसान को दे दिया, दो इनसान को दे दिया, उनसानों को को फैदा नहीं हुआ, तो वो और किसी से लेकर फैदा कर लेंगे, अगर आपकी दोई से नुकसान भी नहीं तो यह मर्ज तो दिनों का है, दिनों के पल से पल बढ़ता जाता है, केवल एक इनसान के लिए नहीं है, उसके संपर्क में आने वाले हजारों की तदात में लोग भी इसी चीज़ से गरस्त हो जाते हैं, इसलिए मेरे जितने बहकी मेरे साथ जुड़े हुए हैं, वो इस बा गर्मे रहें, प्यार से रहें, अपने गर्मे बैठ कर बच्चों से बातचीत करें, जो पढ़ना है उनको पढ़ाएं, थोड़ा गर्मे ही टहलें, उठने बैठने के और भी मैं तरीक के अगर वीडियो बनाई तो वो बता दूँगा, यह हैं दोस्तों हम जो मैंने बताया लगें, उनके अंदर में जो बीज लगेंगे, वो भी मैं आपको लाइफ निकाल कर दखाऊंगा, अब दोस्तों, यह इसके बीज ऐसे होते हैं, दतूरे के बीज काले नहीं होते, यह भी त्यार रखना, यह जो अपने इलाके में बीज होते हैं, क्योंके पनसारियों से ज कर रहे हैं, इनकाम तेल भी नकालेंगे, आगे माने वाली द्वाईयां भी बनाएंगे, अब दूसरा है, जो दतूरे का यह है, डवल, इसको डवल आता है, वो जो से दूसरे दतूरे तो उनको सिंगली फूल आता है, तो यह भी जो, मैं कोशिश करूँगा, कि बाद में, जब कोई दो सकीम मेरे से द्वाई मंगाए, या उनको मैं पांच साथ बीज साथ में बेजने के लिए बेज़े करूँगा, अगर हमारे पास कठे होगे, इसका कारण यह है, कि सबी हकीम अपने गर्मेगे के दो दो पोदा लगाएंगे, तो यह जो लुपत हुई जाती है कि हर जगा नहीं मिलते, तो यह हम इसकी कास्ट करेंगे, सबी हकीम मिलकर, जिससे हमें भी फैदा होगा, और हमारी आने वाली पुस्तों को भी, नसलों को भी यह चीज पृत्वी पर, दर्टी पर मिलेगी, वो फैदा उठा लेंगे, जब यह ही खत्म होजेंगी, जड़ी बुटियां असानी से नहीं मिल रही, जिसके इलाके में नहीं मिलती, तो वो इसकी कास्ट करके, तो आगे सागे बढ़ा सकता है, तो दोस्तों, यह मेरा आपके साथ केवल मिलने का एक था, कि मेरा मन भी अदास्ता, जो मेरे प्यारे दोस्त हैं, उनका भी बहुत मन अदास कि हम आपकी वाहिज सुनना चाहते हैं कि आप तंदरुस्ता हैं बिलकुल हम तंदरुस्ता हैं और उस मालक की उस परमात्मा की अल्off वह्यकृ परमात्मा की पोरी महर है और आपकी दौाइन हैं और मैं हमेशा सब के लिए सब के लिए वही दुआइं मांगता हूँ जो आप मेरे लिए मांगते है कि आपने जो मेरे लिए मांगा है अब दोस्तों आपने क्या करना है कि आप पचास ग्राम या सो ग्राम गंदक ले ले उसको पीस ले आमला सार शुद हो या ना शुद हो कोई मतलब ने शुद करने अच्छा है नहीं हो तो ठीक है उसको पीस कर रख ले और सो ग्राम आप की डलीले इन गोदंती गोदंती हरतालोती है या केवल हकीमों के लिए हकीमों को पता उस गोदंती हरताल को आप ऐसा करें चाहे चुले पे ऐसे पकड़ किसी चीज से उसको ऐसे गरम करें कि वो एक बार गरम हो जाए उसके बाद उसको पीस लेगो पांस साथ मिन्ट उसको गरम कर ले किसी जरीए से कर ले चाहे कॉलों पे रख ले चाहे आग पे रख ले ना हो तो गैस पे ही रखके उसको 2 बार 5 बारे 2-4 मिनटी धरा अगदी तो गर्मोजखती है उसके बाद उसको पीज लें पीज के अरब अपने पास रख लें एक कुजी लें रोगनी उसके निचे दो गतोले पहले गंदक बिचा दें उसके उपर दो गंदक बिचा दें फिर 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 गंदक बिचा दें पिर गंदक बिचा दें पिर गंदक बि हो दरमानी तेज से थोड़ी कम और सेंटर से बीछ वाली आप अधी आग भी दे सकते हैं जितनी आग में हम گैस चलाकर रूटी से राटी पकाती है भी बी ऑइं जितनी आग वो रखते हैं उस से थोड़ी कम रख लेजा आधी रख लेजानी एक आपसे मिला हुआ हादसा बन जाएगा तो फिर दोस्तों उसको आप क्या करें कुझी को फिर उपर थोड़ा सा गरम करें क्योंकि यह जो गंदक पिखलेगी गोधंती के साथ वो निच्छे चिपक जाएगी उसके तलेबे तो आप क्या करें फिर कुझी को आग पे रखें जब तो फोड़ी सी गरम हो जाएगी तो अगर आपने निच्छे इतार दी है तो थंडी होगे जब जाएगी जब गरम हो जाए तो उसके निच्य से इस चक्पू से उसको उठागर informs करने वाए फिर जम जाएगी फिर उसको पीस ले पीस कर उपने पास रखें और इसके आ बड़े दोस्त हैं, उनको नजला जुकाम या गले में इंफेक्शन होती है, उसके लिए बुखारों में भी जिसम के लिए हर जगां पे काम करेगी, हर फलू पे काम करेगी, जैसे अब सर्दी का मौसम बदला है, तो दोस्तों को हो जाता है, तो यह आप किसी भी बदरके से दे सकते हैं, या किसी भी काड़े से, या वैसे ही गुंगने पानी से भी दिन में दो तिन बार दें, ठीक हो जाएगा, जो बच्चे हैं, उनको सो सबसो गराम की दौई दें, जो बिलकुल छोटे बच्चे हैं, दो चार मालो, साल के हैं, उनको ऐसे ही थोड़ी सी कोई मसर के दाने जितनी, शैद मेरे रहा कर चिटा दो, तो यह खांसी जुकाम नजला ठीक हो जाएगा, उसके बाद, दोस्तों, बस, यही मेरी प्रात्ना है, कि अपनी सरकार, जो हमारे लिए दिन रात कर रही है, उसकी साहता करें, अगर हम पैसे से, या किसी और तरीके साहता नह कर सकते, तो अगर हम अपने गरों में रहते हैं, तो उससे भी हम अपनी सरकार और अपने इंसानियत की सेवा कर रहे हैं, धन्यवाद दोस्तों.